Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों, अपने पिछले वीडियो के एनालिसिस में मैं आपको अपडेट दिया था कि स्टॉक के अंदर मैं पहले 470 के बाद मैं देख रहा हूं दोस्तों 592, उसके बाद देख रहा हूं मैं 670, उसके बाद 740, 790। एंड मैं आपको पहले भी बता के गया था ये अपना ब्रेकआउट लेवल है, ये ब्रेकआउट लेवल है। जब स्टॉक ब्रेकआउट लेवल को ब्रेक करता है तो उसे ब्रेकडाउन बनाता है, अगर ब्रेकडाउन लेवल को ब्रेक करता है तो उसे ब्रेकआउट बनाता है। अगर एक बार उसका सपोर्ट मिल गया तो स्टॉक में 740, 790, 670, यहाँ 592 के लेवल पे मैं अपडेट किया था। आप जाके मेरा प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। बस प्रूफ के तौर पे बोल रहा हूँ कि मैं बोला था नहीं बोला था, ऐसे कई लोगों को डाउट होगा तो मेरा पिछला वीडियो आप जाके देख सकते हैं दोस्तों YouTube channel hyper trade SB पे। अभी अभी इसके बारे में मैं अपने फ्री टेलीग्राम ग्रुप चैनल में भी अपडेट दे दूंगा मंडे लाइव मार्केट में कि स्टॉक में हम लोगों को एग्जिट करना है। क्यों एग्जिट करना है? क्योंकि स्टॉक में मैं अपना प्रीवियस एनालिसिस डिलीट कर देता हूं। अब मैं स्टॉक में अपना नया एनालिसिस डाल के आपको बताता हूं कि क्यों एग्जिट करना है। स्टॉक के अंदर था लेवल ये, उसके बाद स्टॉक एग्जैक्ट वो लेवल पे आके रुका, ठीक है। एग्जैक्ट इस लेवल पे आके रुकने के बाद स्टॉक यहाँ पे क्या किया, स्टॉक यहाँ पे कैंडल नीचे ओपन, कैंडल नीचे क्लोज किया। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि स्टॉक रिजेक्ट हुआ। स्टॉक रिजेक्ट हुआ है ना, तो यहाँ पे कई लोग पुट पोजीशन पे है। कहाँ पे है पोजीशन? पुट पे है। अभी स्टॉक के अंदर जो पोजीशन बन रही है, स्टॉक की पोजीशन मेरे हिसाब से, अपने लेवल्स के हिसाब से स्टॉक के अंदर पोजीशन गुड है, ठीक है, गुड है। पर स्टॉक के अंदर अभी जो है लेवल वो हमारे लिए रिस्क है। अभी अभी आप खुद कंफ्यूज हो रहे होगे, अभी तक सोहेल भाई ने बोला गुड है, अभी तक सोहेल भाई बोल रहे हैं बैड है, तो उसके पीछे रीजन क्या है? तो देखो, सुन, सुन, समझो बात को मेरी। यहाँ पे हुआ है रिजेक्ट, स्टॉक यहाँ से करना चाहिए फॉल। क्या करना चाहिए? फॉल। और स्टॉक के अंदर ब्रेकआउट लेवल यहाँ पे भी है, सॉरी ट्रेडेड वैल्यू यहाँ पे भी है, ब्रेकआउट लेवल यहाँ पे भी है। प्रीवियस टाइम इसका ही सपोर्ट पकड़ के ऊपर गया, इसका ही सपोर्ट पकड़ के अभी नीचे आ रहा है। तो यहाँ का जो लेवल है, हम लोगों को एक लेवल है 689। अगर स्टॉक 689 का लेवल ब्रेक कर रहा है, समझो 689 का लेवल ब्रेक कर रहा है, तो हम लोगों को जो पोजीशन देखने को मिलेगा वो पोजीशन टोटली सेलिंग के तरफ देखने को मिलेगा, बाइंग के तरफ देखने को नहीं मिलेगा। एंड सेकेंड थिंग, स्टॉक के अंदर जो पोजीशन मैं देख रहा हूं वो पोजीशन के हिसाब से स्टॉक ये लेवल को ब्रेक करना है। अगर ये लेवल को ब्रेक नहीं करते हुए इन बिटवीन कहीं पर भी सस्टेन कर रहा है, सस्टेन कर रहा है, तो दोस्तों यहाँ पे आप बायर ट्रैप हो सकते हैं। तो मेरा सजेशन है, अपने टारगेट अचीव हो चुके हैं, मैं 790।
तक होल्ड करने की सजेस्ट आज के वीडियो में नहीं दे रहा हूं। आप 745, 750 जो मिला लेके निकल जाओ, आपके लिए वो लेवल बेस्ट रहेगा दोस्तों। ये था मेरा एनालिसिस Aurobindo Pharma पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.